एक गोरिल्ले को जिसे पहले अद्रश्य कर दिया गया था, अब वैज्यानिक उसे सफलता पूरवक अपने वास्तविक रूप में वापस ले आते हैं। लेकिन डॉक्टर अब तुरंत इस प्रयोग का परिक्षन इंसानों पर भी करना चाहता है। अपने सहकर्मियों के विरोध के बावजूद, डॉक्टर इसे खुद पर आजमाने का फैसला कर लेता है। अब सारी तयारियां हो चुकी थी, साइंटिस्ट अद्रिश्य करने वाली नीली दवाई निकालता है। लेकिन कुछ मिनट बीत जाने पर भी उसे कुछ भी महसूस नहीं होता। उसके शरीर के सभी अंग सामान या धंग से काम कर रहे थे। लेकिन जल्दी ही उसकी बाहें जुनजुनाहट के साथ गर्माने लगती है। अगले ही क्षण दवा का तेज असर शुरू होता है। और उसे ऐसा लग रहा था मानू उसका शरीर टूट कर बिखरने वाला है। सारे इंडिकेटर्स खत्रे की और इशारा कर रहे थे। उसके मस्तिस्क में तीवर हलचल हो रही थी। और अब लग रहा था कि वो कभी भी माला जाएगा। लेकिन तभी डॉक्टर की बॉड़ी गायब होना शुरू कर देती है। और अब उसकी हार्टबीट भी धीरे धीरे नॉर्मल हो जाती है। और कुछ देर बाद बैट पर सिर्फ हड़ी बची थी। और अब वो जीता जाकता आदमी सब के सामने गायब हो गया था। लेकिन अत्यधिक थकान के कारण वो गहरी नींद में चला गया। और जब जागा तो उसने खुद को एक पारदर्शी मानव के रूप में देखा। और अब वो खुद को शीशे तक में भी नहीं देख पा रहा था।